जय बागेश्वर धाम, जय नीलकंठ महादेवाय नमः। कन्या राशि के मेरे प्यारे दर्शकों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो मित्रों, दुश्मनों की अंतिम तारीख आ गई है। मित्रों, अब रोने धोने के दिन भूल जाओगे, क्योंकि एक एक दुश्मन आपके जीवन से दूर होगा। पूरे मोहल्ले में, पूरे शहर में दुश्मनों के नाम की शोक पत्रिका बटेगी। मैंने पहले ही कहा था कि परमात्मा के घर देर है, लेकिन अंधेर नहीं। जिस जिसने आपका बुरा चाहा था, अब वह खुद रास्ते पर आएंगे। आने वाला समय बहुत खास है दोस्तों। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य ही लिख दीजिएगा। आपको बता दें, आपके शत्रु की संख्या अब बढ़ चुकी है। आपके आसपास रहने वाले आपके ही कुछ अपने ही लोग अब आपकी जान के सबसे बड़े दुश्मन बनने वाले हैं, क्योंकि उन लोगों से आपकी खुशियां बिल्कुल भी अच्छी नहीं जा रही। जब भी आप जीवन में कुछ अच्छा करने जाते हो, जब भी आप आगे बढ़ाने की कोशिश करते हो, तो वह कैसे न कैसे आपको बर्बाद करने की ठान लेते हैं। दोस्तों, तीन ऐसी महत्वपूर्ण बातें हैं जिनका आपको अगले 24 घंटे में बहुत ही विशेष रूप से ध्यान रखना ही होगा। आज की इस वीडियो में हम आपको वही तीन बातें बताने वाले हैं। दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी से अनुरोध करता हूं कि आप इस वीडियो को अंत तक देखना, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो को बनाने में आपकी राशि के जो सबसे बड़े गुरु हैं, उनकी पांच दिनों की मेहनत लगी है, तब जाकर के उन्होंने आपके लिए ये हंड्रेड परसेंट सटीक राशिफल तैयार किया है। तो गुरुदेव की बातों को मजाक समझने की गलती बिल्कुल भी मत करना। ये वीडियो देखने के बाद आपकी जिंदगी बदल जाएगी, इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। दोस्तों, हम वीडियो बनाने के लिए आपसे कोई शुल्क नहीं मांगते। हम चाहते हैं केवल आपका साथ, केवल आपका प्यार। इसके लिए दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक करें ताकि गुरुजी की मेहनत सफल हो जाए। उसी के साथ कमेंट बॉक्स में धन्यवाद गुरुजी लिख देना, ताकि गुरुजी का आशीर्वाद आप पर बना रहेगा। दोस्तों, आपको बता दें, आपकी जो दुश्मन है वह अगले आने वाले 24 घंटे में आपको बदनाम करने की कोशिश करेंगे। देखिए, जब कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, जब कोई आपको टक्कर नहीं दे सकता, आपकी बराबरी नहीं कर सकता, तो फिर वह आपकी बदनामी करना शुरू कर देता है, क्योंकि उसके पास कोई और रास्ता नहीं बचता। और फिर वह यही सोचता है कि मैं इसका नाम खराब करूं, मैं इसकी बदनामी करूं, ताकि अपने आप लोग इसकी हंसी उड़ाने लगे। तो आप इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा कि लोग दोस्तों आपको बदनाम करने के लिए पूरा जोर लगा देंगे, लेकिन आपको अपनी समझ का सही उपयोग करना है। आपको सोच समझ कर निर्णय लेना ही। जल्दबाजी में आकर के यदि आपने कोई भी फैसला ले लिया तो जिंदगी भर के लिए दोस्तों आपका सर पर एक बहुत बड़ा इल्जाम लगा सकता है पारिवारिक जीवन में। दोस्तों, आप सारी बातें शेयर ना करें।
आपकी राशि के जातकों की सबसे बड़ी गलती यही है कि आप जब भी किसी पर आज बंद करके भरोसा करते हैं तो बहुत ज्यादा भरोसा करते हैं। देखिए दोस्तों, आपकी जो अपने हैं, जो करीब रिश्तेदार है, उनमें भी कोई गारंटी नहीं है कि सब आपका भला ही सोचेंगे, सब आपका अच्छा ही चाहेंगे। केवल आपके माता पिता या आपके भाई बहन, इनके अलावा कोई और आपका अच्छा कभी नहीं सोचेगा, इनके अलावा कोई और आपका भला कभी नहीं सोचेगा। बस यही वह लोग हैं जो आपका साथ सुख में भी देंगे और दुख में भी देंगे। बाकी दुनिया दोस्तों केवल आपसे मित्रता भी करेगी तो अपना काम निकलवाने के लिए, आपसे दोस्ती भी करेगी तो कहीं ना कहीं अपना कोई ना कोई स्वार्थ निकलवाने के लिए। तो ऐसी धोखेबाज वाली दुनिया से आपको बचना ही, क्योंकि यह दुनिया दोस्तों बहुत जालिम है, जहां आप किसी की मदद करते हैं यह सोचकर कि यह दुख में है, लेकिन दोस्तों सामने वाला व्यक्ति केवल आपका इस्तेमाल कर रहा होता है, उसे कोई दुख नहीं होता। वह जानता ही कि आप बहुत मासूम व्यक्ति हैं, इसीलिए उसकी चाल होती है कि किसी न किसी तरीके से आपको लूट लिया जाए। इसीलिए आपको दोस्तों थोड़ा चतुर, थोड़ा चालाक बनना होगा। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, अगले 24 घंटे में यदि कोई व्यक्ति आपको किसी चीज का लालच दे कि तुम यहां पैसा लगा दो, तुम बहुत अमीर बन जाओगे, यहां से तुम्हें बहुत बड़ा लाभ होगा, आपको कैसे ना कैसे किसी भी प्रकार से कोई भी लालच देने का प्रयास करें तो आपको समझ जाना ही कि यह मेरा सबसे बड़ा दुश्मन है। जी हां दोस्तों, हम आपको आपके दुश्मन का संकेत दे रही है कि आपका दुश्मन इस दिन आपको किस प्रकार से लूटने का प्रयास कर सकता है। यदि दोस्तों आपको कोई भी इस दिन गलत सलाह दे और आपको लगे कि यह काम सही नहीं है, यह काम करना गलत है, तो समझ जाना दोस्तों कि वह व्यक्ति आपको सलाखों के पीछे देखना चाहता है, वह व्यक्ति आपको जय पहुंचाना चाहता है, वह व्यक्ति आपकी खुशियों को बिल्कुल भी सहन नहीं कर पा रहा। उसी के साथ दोस्तों एक सच्चा साथी आपका केवल वही होगा जो आपको गलत करने से हमेशा रोकेगा। जैसे आप कभी फिजूल खर्ची कर रहे हैं तो वह आपको मना बोलेगा कि तू यह क्या कर रहा है, और एक दिखावा करने वाला साथी केवल वही होगा जो आपकी हां में हां मिलता जाएगा, जो कभी आपको सही सलाह नहीं देगा। साथ ही दोस्तों आपको बता दें, पारिवारिक जीवन इस दिन आपका काफी अच्छा रहेगा, लेकिन जो अपने व्यापार और नौकरी की चिंताएं हैं, परेशानियां हैं, उन्हें अपने व्यापार तक ही और अपने दफ्तर तक ही सीमित रहने दे। अपनी परेशानियों को, अपनी चिंताओं को घर तक लेकर मत आइएगा, नहीं तो दोस्तों इसे घर का वातावरण, घर का माहौल भी खराब होगा। स्वास्थ्य को लेकर दोस्तों दिन बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। यदि बहुत समय से आपके स्वास्थ्य में कोई परेशानी चलती आ रही थी, स्वास्थ्य को लेकर आप बहुत ज्यादा चिंतित थे, बहुत ज्यादा परेशान थे, तो अब आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। मैं आपको इस बात की गारंटी देता हूं कि अगली 24 घंटे में आपका स्वास्थ्य बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आपके दोस्तों बस खुद पर थोड़ा ध्यान देने की सलाह दी जाती है।
बाहर का खाना कम कर दीजिए, थोड़ा ताला गला कम खाइए। इसे दोस्तों आपका स्वास्थ्य अच्छा बना रहेगा। उसी के साथ दोस्तों अब बात करते हैं तीन बड़ी और महत्वपूर्ण सावधानियां के बारे में कि अगले 24 घंटे में कौन सी वह तीन बड़ी सावधानियां हैं जिनका आपको बहुत विशेष रूप से ध्यान रखना होगा, नहीं तो दोस्तों आपका घर परिवार भी उजाड़ सकता है। जी हां दोस्तों, यदि आपने भूल कर भी यह एक गलती कर दी तो इसकी सजा केवल आपको नहीं बल्कि आपके पूरे परिवार को भुगतने पड़ेगी, क्योंकि दोस्तों आपकी यह गलती बहुत बड़ी गलती हो सकती है। देखिए दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया कि आपके आसपास रहने वाले ही कुछ लोग आपके सबसे बड़े दुश्मन बन सकते हैं। ऐसे में दोस्तों कुछ लोग आपके सामने मुसीबत में होने का नाटक करेंगे, वह आपसे रुपया पैसा मांग सकते हैं कि मुझे बहुत जरूरत है, मुझे एक दो लाख रुपए दे दें। फिर वे आपको इमोशनल करने की कोशिश करेंगे। कैसे ना कैसे दोस्तों आपसे पैसे निकलवा सकते हैं। तो आपको इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा दोस्तों कि आप जो अपनी सेविंग से, जो अपने बचत करी है अपने लिए और अपने परिवार के लिए, उसमें से कोई रुपया कोई पैसा आपको नहीं निकलना है, क्योंकि सामने वाला आपको धोखा दे सकता है, सामने वाला व्यक्ति आपके साथ छल कपट कर सकता है। फिर दोस्तों आप अपना पैसा मांगते मांगते थक जाओगे, लेकिन वह पैसा लौट कर नहीं आने वाला। इसीलिए जब तक आपको नहीं लगे कि सामने वाले को सच में आवश्यकता ही या कोई इमरजेंसी ना हो तो उसे पैसा बिल्कुल भी मत दीजिएगा, अन्यथा वह फिजूल खर्च कर देगा और फिर दोस्तों आप बुरे फंस जाएंगे और आपकी इस गलती की सजा आपके पूरे परिवार को भी भुगतानी पड़ सकती है। साथ ही दोस्तों, यदि आप कहीं दूर किसी यात्रा पर घूमने फिरने जा रहे हैं तो एक बात का विशेष रूप से ध्यान रखें कि आपके निजी वाहनों का काम से कम प्रयोग करना है। जी हां दोस्तों, खुद की गाड़ियों का काम से कम उपयोग करिए, रेल का या हवाई जहाज का आप सहारा ले सकते हैं, आप उनसे यात्रा करिए। निजी वाहनों से आपको लंबी लंबी यात्राएं नहीं करनी है, अन्यथा आपकी कुंडली में कुछ नकारात्मक ग्रह गोचर आपके साथ दोस्तों दुर्घटना के योग भी पैदा कर रहे हैं। इसीलिए आपको पुणे पहले ही सचेत कर रहे हैं कि अभी से सावधान हो जाइए। आगे चलकर मत कहना कि गुरुदेव आपने बताया नहीं। उसी के साथ दोस्तों आपको बता दें, जिन लोगों के जीवन में बहुत ज्यादा दुख था, जिन लोगों के जीवन में बहुत ज्यादा कष्ट था, परेशानियां थीं, पैसा कहीं से भी नहीं आ रहा था उन लोगों के लिए अब समय बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरियां लेकर आ रहा है। अगले 24 घंटे में दोस्तों आपको बहुत अच्छे धन की प्राप्ति हो सकती है।
यदि कोई व्यक्ति आपसे उधार लेकर चले गया था, कोई व्यक्ति आपका पैसा लौटा ही नहीं रहा था, तो अब आपको अपने रुके हुए धन की प्राप्ति होगी, जिससे कि दोस्तों आपके जीवन में पुनः उजियारा आ जाएगा। आपकी जिंदगी वापस से दोस्तों खुशियों से भर जाएगी। तो आप इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा कि यदि आपने किसी को भी कितनी भी रकम उधार दी है तो आप उनसे लेने का प्रयास करते रहिए। हो सकता है आज आपकी किस्मत चमक जाए। साथ ही दोस्तों आपको बता दें, नौकरी में आज तरक्की के पूरे पूरे आसार बनते नजर आ रहे हैं, लेकिन दफ्तर में कुछ आपके सहकर्मी जो आपसे बहुत ज्यादा जलते हैं, वह सहकर्मी आपका नाम बदनाम करने की कोशिश करेंगे और दोस्तों आपकी जो बॉस है उनकी नजरों में आपको नीचे गिरने की कोशिश करेंगे। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि दफ्तर में आप अपना पूरा फोकस अपने काम पर लगाइए। दफ्तर में दोस्तों आपको इधर उधर की बातों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है। आपको केवल और केवल अपने काम पर फोकस करना है। जितना जल्द आप अपने कामों को पूरा करोगे, आपकी तरक्की के आसार उतने ही ज्यादा बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं। इसीलिए अपना ध्यान इधर उधर बिल्कुल भी ना भड़कने दे। दोस्तों आज भाग्य आपके पक्ष में है। धन लाभ के नए मार्ग आपके जीवन में आज बनेंगे। लंबे समय से चली आ रही कोई चिंता आज समाप्त होगी, जिससे मानसिक शांति रहेगी। आर्थिक मामले में ठोस और महत्वपूर्ण निर्णय भी आज आपके सफल होंगे। साथ ही साथ आपको बता दें, आज कोई आपका सपना साकार होने से मानसिक रूप से आपको सुकून मिलेगा। समय बहुत ही आज का आपके लिए महत्वपूर्ण है, इसका भरपूर सहयोग करें। अगर कोई नया मकान या प्रॉपर्टी लेने की सोच रहे हैं तो आपका निर्णय बहुत ही आज उचित है। आपको बता दें, साथ ही साथ किसी महत्वपूर्ण काम में सफलता मिलने से उत्साह और अधिक बढ़ेगा, जिससे दिन भर की थकान को भी आप भूल जाएंगे। किसी भी प्रकार की प्रतिस्पर्धा के क्षेत्र में सफलता प्राप्त करने की उत्तम आज संभावना है। साथ ही साथ आपको बता दें, आज अचानक से कोई मुसीबत व समस्या भी खड़ी हो सकती है, परंतु समझबूझ और सावधानी से आप इससे भी उभर जाएंगे। नकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों के साथ संपर्क में रहना आपके लिए मानहानि का कारण बन सकता है। साथ ही साथ सब कुछ ठीक होने के बावजूद भी मन में कुछ नकारात्मक विचार आ सकते हैं। कुछ समय प्रकृति के साथ और मेडिटेशन में व्यतीत करना आपको सुख देगा। युवा वर्ग को अपने करियर से संबंधित कार्यों में अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। साथ ही साथ धन संबंधी मामलों में किसी भी तरह का कोई भी समझौता आप ना करें। वाहन या घर की मरम्मत संबंधी कार्यों में अत्यधिक व्यय की वजह से थोड़ा बजट भी बिगड़ सकता है। अपने रिश्तेदारों के साथ संबंध बेहतर बनाकर रखने में आपको मेहनत करने की आवश्यकता है। साथ ही साथ आपको बता, आपका आज अपने व्यक्तित्व को निखारने के प्रति विशेष ध्यान रहेगा। किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से मिलने के बाद लाभदायक योजनाएं भी बनेंगी।
साथ ही साथ ससुराल पक्ष से संबंध और अधिक मजबूत होंगे। साथ ही साथ जमीन, जायदाद और निवेश जैसी गतिविधियों में आज व्यस्तता भी बनी रहेगी। उत्तम समाचार की भी आज आपको प्राप्ति होगी। आप प्रत्येक कार्य में रुचि लेकर अपने अपनी क्षमताओं के अनुसार आज सभी कामों को अंजाम देंगे। कुल मिलाकर आज का समय आपके लिए उत्तम रहेगा। साथ ही साथ आपको बता दें, करियर और व्यक्तिगत कार्यों में अपने अहम को आड़े ना आने दें, अन्यथा बनता हुआ काम भी बिगड़ जाएगा। बहुत अधिक जल्दबाजी व उत्तेजना की वजह से किसी के साथ संबंधों में भी खटास आ सकती है, परंतु अपने विरोधियों की गतिविधियों को नजरअंदाज आप ना करें। छोटी सी बात पर किसी से कहा सुनी वह बोलचाल हो सकती है, इसलिए अपने स्वभाव को संयमित रखना आपके लिए आवश्यक है। बच्चों की परेशानियों के निवारण के लिए कुछ समय उनके साथ व्यतीत करना आपके लिए जरूरी है दोस्तों। साथ ही साथ आपको बता दें, आज आप भावनात्मक रूप से सशक्त भी रहेंगे। ज्ञानवर्धक तथा रोचक कार्यों में समय व्यतीत होगा। परिवार के साथ किसी धार्मिक स्थल पर जाने का भी आज प्रोग्राम बनेगा। आप अपने व्यक्तित्व में सकारात्मक रूप से आज परिवर्तन महसूस करेंगे, परंतु आपको बता दें, काम की आज अधिकता भी रह सकती है। मेहनत के अपेक्षा परिणाम आपको कम प्राप्त होंगे। विद्यार्थी वर्ग सोचने समझने में बहुत अधिक समय लगाने से हाथ से आई कोई उपलब्धि भी खो सकते हैं। दोस्तों, साथ के साथ बात करें, आज आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी तो दोस्तों बता दें, पारिवारिक वातावरण आज खुशनुमा रहेगा। परिवार के साथ मनोरंजन व आमोद प्रमोद में समय व्यतीत होगा। परिवार के साथ सुख सुविधा संबंधी चीजों की शॉपिंग करने में भी समय व्यतीत होगा, परंतु वित्तर संबंधों का दुष्प्रभाव परिवार पर भी पड़ सकता है। जीवन साथी के साथ कुछ तकरार की स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है, परंतु सहज तरीके से आपस में बैठकर मामला सुलझाने से संबंध पुनः मजबूत हो जाएंगे। दोस्तों, साथ ही साथ बात करें, आज आपका व्यवसाय करियर कैसा रहेगा तो दोस्तों आपको बता दें, कार्य क्षेत्र में ज्यादा ध्यान देने की आपको जरूरत है। कर्मचारियों की वजह से कुछ मानसिक तनाव रहेगा। नौकरी में आपसे मतभेद व गलतफहमियां उत्पन्न हो सकती हैं, परंतु यह भी निश्चित है कि आप अपने बलबूते पर स्थितियों को संभाल भी लेंगे। साथ ही साथ व्यावसायिक गतिविधियों में वृद्धि होगी। कोई महत्वपूर्ण डील आज हो सकती है। मार्केटिंग संबंधी कार्यों में नुकसान होने की भी संभावना बन सकती है। बेहतर होगा कि इन सबको स्थगित ही रखें। नौकरी पेशा लोगों की अधिकारी वर्ग से मित्रता लाभप्रद रहेगी। साथ ही साथ कार्य क्षेत्र में किसी भी प्रकार का स्थान या फिर कार्य प्रणाली में परिवर्तन करने की आपको आवश्यकता है। आलस को अपने ऊपर आप आज भूल कर भी हावी ना होने दें। ऑफिस तथा व्यवसाय दोनों जगह टीम वर्क के साथ काम करने से बेहतरीन सफलता आज आपको प्राप्त होगी। साथ ही साथ किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से आज मुलाकात आपके व्यवसाय में सहायक सिद्ध होगी। अगर किसी नए काम की शुरुआत आप करना चाह रहे हैं तो आज का समय आपके लिए बहुत ही शुभ है। बस आप शुरुआत कर दें, लाभ मिलेगा, परंतु अभी आय आपकी सामान्य ही रहेगी। वरिष्ठ अधिकारी भी आपके काम से प्रसन्न रहेंगे। साथ ही साथ आपको अपनी मेहनत के अनुरूप कुछ मामलों में उचित फल प्राप्त भी होंगे। सरकारी सेवारत व्यक्तियों का अपने अधीनस्थ कर्मचारियों पर दबदबा बना रहेगा। कारोबारी स्त्रियां विशेषता अपने व्यवसाय पर ध्यान केंद्रित रखें। उनके लिए इस समय लाभदायक ग्रहों की स्थिति बनी हुई है। मनोरंजन तथा सौंदर्य प्रसाधन संबंधी व्यवसाय विशेष रूप से आज तरक्की में रहेंगे। नौकरी में आपको कोई महत्वपूर्ण पद की भी प्राप्ति हो सकती है, जिससे आपको खुशी का अनुभव होगा और आपका मन बहुत प्रसन्न रहेगा। कोर्ट कचहरी से जुड़े मामलों में भी कोई अच्छी बड़ी खुशखबरी आपको प्राप्त हो सकती है। दोस्तों, साथ ही साथ बात करें आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, तो दोस्तों आपको बता दें, स्वास्थ्य आज कुछ ढीला रहेगा। नकारात्मक विचारों की वजह से आत्मबल में आपको कमी महसूस हो सकती है। मौसमी बीमारियां जैसे खांसी, जुकाम आदि परेशान आपको कर सकती हैं। गुरुजी कहते हैं कि रिश्तों को तोलने का कोई भी तराजू नहीं होता है। परवाह बताती है कि ख्याल का पलड़ा कितना भारी है। अर्थात मित्रों, हमारे जीवन में रिश्तों का बहुत महत्व है, लेकिन जब हम इन्हें तोलते हैं तो इनकी तुलना हम परवाह से कर सकते हैं। यदि कोई व्यक्ति हमारी परवाह करेगा तो हमें ऐसे लोगों से कभी भी दूरियां नहीं बनानी है, क्योंकि मित्र जो अपने होते हैं वहीं अपनों की परवाह करते हैं। इसलिए मित्रों, जीवन में हमेशा एक बात ध्यान रखिएगा कि रिश्तों का वजन परवाह ही बताती है, और जीवन एक ऐसा रंगमंच है जहां किरदार को खुद पता नहीं कि अगला दृश्य क्या होगा, क्योंकि समय की चाल को आज तक कोई भी नहीं समझ पाया है। तो मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो मित्रों, आपके पारिवारिक जीवन के लिए यह समय जो है सुखमय रहने वाला है, और जो लोग अपने घर किसी नए वाहन को लेकर आने की सोच रहे हैं तो उनकी यह मन की इच्छा पूरी होगी। और मित्रों, आप अपने माता पिता से कुछ पुराने गिले शिकवे को दूर करने में व्यतीत करेंगे, जिससे माता पिता के प्रति आप सम्मान दे पाएंगे और उनका ख्याल रख पाएंगे। और मित्रों, आप अपने दोस्तों के साथ कहीं घूमने फिरने निकल सकते हैं, लेकिन अपने जीवन साथी से सलाह मशवरा करके जाना बेहतर रहेगा। तो ऐसे में जीवन साथी भी आपको अच्छे से समझ पाएगा। वहीं मित्र ग्रह संकेत दे रहे हैं कि परिवार में किसी विशिष्ट एवं वरिष्ठ सदस्य को प्रमोशन मिलने के कारण पार्टी का आयोजन भी हो सकता है।
जिससे घर में खुशहाली भरा वातावरण रहेगा और आपको मित्र धन का लेन देन करने से पहले अपने भाइयों से सलाह मशवरा अवश्य करना होगा, क्योंकि भाइयों का आपको अगर थोड़ा सा भी संकेत दिखे तो थोड़ी सी शंका का व्यवहार आप दोनों के बीच में आ सकता है। इसलिए मित्रों, भाइयों से सलाह मशविरा अवश्य करें। वहीं ध्यान रखिएगा कि आप यदि अपने किसी कार्य को करने के लिए किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह लेंगे तो वह आपके लिए बेहतर रहेगी, क्योंकि अनुभवी व्यक्ति के सानिध्य में रहकर यदि आप कोई कार्य करेंगे तो उसमें सफलता होने के चांस जो हैं थोड़े कम रहेंगे। तो वहीं मित्रों, आपके लिए भाग्य के दृष्टिकोण से यह समय ही उत्तम रहने वाला है और वहीं जो लोग विदेश से व्यापार करते हैं उनको कोई बेहतर अवसर भी हाथ लग सकता है। मित्रों, यह सब समय की बात है। यदि आप इस समय में बैठे रह गए तो यह अवसर आपके हाथ से निकल भी सकते हैं और नौकरी से जुड़े जातकों को सावधान रहकर कार्य करना होगा, क्योंकि आपके शत्रु आपके कार्य में रोधा अटकाने की पूरी कोशिश कर सकते हैं और विद्यार्थियों को कमजोर विषयों में कठिन परिश्रम करना होगा, तभी वह सफलता हासिल करेंगे। और आप अपनी बहन के विवाह में आ रही समस्या का समाधान खोजने के लिए अपने किसी परिजन से मदद ले सकते हैं। तो मित्रों, मदद मांगने में बिल्कुल भी हिचकिचाएं नहीं। वहीं ध्यान रखिएगा कि आपको अपनी वाणी को, सौम्यता को बनाए रखना होगा। अपने व्यवहार में थोड़ा सा लचीलापन लाने की आवश्यकता है, तो इसी की वजह से यही व्यवहार आपको मान सम्मान भी दिलवाएगा। मित्रों, आपको अपने शत्रुओं के सामने भी मधुर व्यवहार ही रखना होगा। यदि आपने क्रोध किया तो आपके शत्रु आपके क्रोध का फायदा उठा सकते हैं और इस तरह से आपको जीवन में फिर से पीछे देखना पड़ सकता है। तो ऐसे में मित्र अपने क्रोध रूपी स्वभाव पर थोड़ा सा पूर्ण विराम लगाएं। वहीं आपके लिए धन से जुड़े मामलों में ज्यादा निवेश करने से बचना ही बेहतर रहेगा। आपको अपने किसी सगे संबंधी से कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है और जो लोग घर से दूर नौकरी में कार्य करते हैं उनको अपने परिवार के सदस्यों की याद सता सकती है और वह उनसे मिलने भी आ सकते हैं। और मित्रों, ऐसे में ध्यान रखिएगा कि आप अपने जीवन साथी के लिए कोई उपहार लेकर आ सकते हैं, जिससे जीवन साथी बढ़िया खुश रहेगा और इससे आप दोनों के बीच में नजदीकियां बढ़ेगी, जिससे आपके दोनों के बीच वातावरण भी अच्छा रहेगा। और मित्रों, ध्यान रखिएगा कि वैवाहिक जीवन जी रहे लोगों ने यदि आप अपने जीवन साथी को कोई नया व्यवसाय कराने की सोच रहे हैं तो उसमें आप सफल रहेंगे और आप अपने जीवन साथी का भी अच्छे से साथ दे पाएंगे, जिससे जीवन साथी भी सकारात्मक महसूस करेंगे। लेकिन उसमें किसी को भी साझेदारी न बनाना बेहतर रहेगा।
यदि आप जीवन साथी के साथ ही कार्य कर रहे हैं तो केवल उन्हीं के साथ करें, तीसरे व्यक्ति का हस्तक्षेप बिल्कुल भी न करें। और मित्रों, आपकी माताजी के स्वास्थ्य में अचानक गिरावट के कारण आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। जो लोग विवाह योग्य हैं उनके घर कुछ बेहतर अवसर आ सकते हैं, जिन्हें परिवार के सदस्यों द्वारा भी तुरंत मंजूरी दी जा सकती है। और मित्र, आप अपने परिवार के छोटे बच्चों के साथ मस्ती करते नजर आएंगे और वह भी आपसे कुछ फरमाइशें कर सकते हैं, तो उनकी इन फरमाइशों को भी आप पूरा करने पर जोर देंगे। लेकिन आपको थोड़ा सा सोचना है, समझना है कि जो फरमाइशें वह आपसे कर रहे हैं, क्या वह उनके लिए अच्छी है? बेहतर है कि वह अपना ध्यान इन फरमाइशों पर टिका पाएंगे। इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखें। मित्रों और मित्रों, आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि अपने बढ़ते हुए खर्चों पर लगाम लगानी होगी, नहीं तो बाद में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है और आपको संतान पक्ष की ओर से कोई निराशाजनक समाचार सुनने को मिल सकता है। और यदि आपने पहले कभी किसी को धन उधार दिया था तो वह भी आपको मिल सकता है, लेकिन आप अपने बढ़ते हुए खर्चों के कारण उसे भी व्यय कर देंगे। तो आपको सलाह जो है यही दी जाती है और ग्रह संकेत भी यही बता रहे हैं कि खर्चों पर लगाम लगाएं। जो खर्चे आपके किसी काम के नहीं हैं, यानी कि फिजूल खर्ची और व्यर्थ खर्चे आपको बिल्कुल नहीं करने हैं। मित्रों, यदि आपने अपना कुछ धन संचय नहीं किया तो बाद में आपको ही परेशानी हो।